हेलो प्यारे विद्यार्थियों, Sama Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आई होप कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज हम बात कर रहे हैं कक्षा 9 के गणित कार्यपत्रक 4 के बारे में, यानी जानेंगे इसका हल। विषय वस्तु है इसकी संख्या पद्धति और अधिगम बिंदु रहेगा लस है व मैस है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इसके साथ ही आपको इंग्लिश और विज्ञान की कार्यपत्रक भी, यानी विज्ञान और इंग्लिश के जो कार्यपत्रक है उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया प्लेलिस्ट का, वहां से जाकर आप इनको अच्छे से देख सकते हैं और अपनी कार्यपुस्तिकाओं को पूरा कर सकते हैं। सबसे पहले है मैस यानी एच सी एफ, दो या दो से अधिक संख्याओं का महत्तम समापवर्तक यानी मैस है, वह बड़ी से बड़ी संख्या होती है जिसका दी गई संख्याओं में पूरा पूरा भाग जाता है। मैसा ज्ञात करने के लिए दी गई संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड की घातों के रूप में लिखकर उनसे उभयनिष्ठ गुणनखंडों की उच्चतम घातों को लेकर गुणा करते हैं। कैसे करते हैं, जैसे यहाँ पे बताया गया, जैसे 40 का 2 का भाग दिया 20, 2 का भाग दिया 10, 2 का भाग दिया 5, 5 में 5 का भाग दिया 1। इसी तरीके से 32 में 2 का भाग दिया 16, 16 में 2 का भाग दिया 8, 8 में 2 का भाग दिया 4, 4 में 2 का भाग दिया 1। अब देखो 32 और 40, 32 और 40 है तो 2 गुणा 2 गुणा, देखो 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा 2 यानी 2 की पावर 5। इसी तरीके से 40 2 गुणा 2 गुणा 2 की पावर यानी सॉरी 5, तो 2 की पावर 3 गुणा 5। तो ये अब इसका उभयनिष्ठ उच्चतम यानी 2 की पावर 3, 2 की पावर 3 आएगा, यानी 3 क्या है इसमें सेम है, 1 2 3, तो 2 की पावर 3 तो हो जाएगा 2 गुणा 2 गुणा 2 यानी 8। इसी तरीके से एलसीएम ज्ञात करते हैं तो आप इनको अच्छे से चेक करें। जैसे यहाँ पे 12 और 48 दे रखा है तो 12 का क्या हो जाएगा 2 गुणा 2 गुणा 3 यानी 2 की पावर 2 गुणा 3, फिर 48 है, 48 के यानी 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा यानी 2 की पावर 5। तो इनका जो योग यानी समान अंक आ रहे हैं वो 2 गुणा 2 2 गुणा 2 यानी दो बार मैं से ज्ञात करेंगे 2 गुणा 2 यानी 2 की पावर 2 और 2 की पावर 2 का मतलब 4, तो इसका उत्तर आ गया अपना 4। वो मैसा हो गया। अब लेसा देखो 12 का 2 गुणा 2 गुणा 3, 48 का हो गया 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा 3, और लेसा ज्ञात करेंगे तो 2 की पावर 4 यानी ज़्यादा ज़्यादा कौन सा है 2 की पावर 4 गुणा 3, तो 16 गुणा 3 यानी 48, तो लेसा आ जाएगा अपना 48। फिर है 24 90 का लेसा ज्ञात करेंगे, जैसे चौबीस नब्बे, चौबीस नब्बे में 2 का भाग देंगे तो आ जाएगा 12 45, फिर 2 का भाग देंगे 6 45, फिर 2 का भाग देंगे 3 45, फिर 3 का भाग देंगे तो 1 5, ये सॉरी 1 15, फिर 5 का भाग देंगे, 3 का भाग दिया 1 15 में 1 5 आ गया, फिर 5 का भाग देंगे तो 1 1 आ जाएगा। अब देखो इसमें लेसा ज्ञात करेंगे 2 गुणा 2 गुणा 2 3 गुणा 3 5, तो कितना आ जाएगा 360।
फिर है बारह चौबीस छत्तीस का, इसी तरीके से करेंगे बारह चौबीस और छत्तीस में दो का भाग दिया कितना आ गया छः बारह अठारह, फिर दो का भाग देंगे तीन छः नौ, फिर दो का भाग दिया गया तीन तीन नौ, फिर तीन का भाग देंगे तो एक एक तीन, फिर तीन का भाग देंगे एक एक, तो अब इसका लेस हो जाएगा। जैसे यह संख्या है दो गुणा दो गुणा दो, फिर तीन गुणा तीन, इनको लिखेंगे तो आ जाएगा अपना उत्तर बहत्तर। फिर निम्नलिखित संख्याओं के मैसा ज्ञात कीजिए। जैसे बारह सोलह अट्ठाईस का मैसा ज्ञात करना है तो दो गुणा दो यानी दो दो चार, चार तीन बारह, सोलह का हो जाएगा दो गुणा दो चार, चार दो आठ, आठ दो सोलह, अट्ठाईस का हो जाएगा दो दो चार, चार सात अट्ठाईस। तो मैसा ज्ञात करेंगे इसका तो क्या हो जाएगा दो की स्क्वायर, यानी समान अंक देखो, यानी ये इतने क्या है समान है, तो दो की स्क्वायर यानी दो गुणा दो यानी चार। फिर है नौ बारह पंद्रह का, नौ का हो जाएगा तीन गुणा तीन, बारह का हो जाएगा दो गुणा दो तीन, पंद्रह का हो जाएगा तीन गुणा पाँच, तो मैसा हो जाएगा, यानी समान कौन सा अंक है, सिर्फ तीन ही इनमें समान है, तो आ जाएगा तीन। अगला है एक सौ पाँच, एक सौ पैंतीस और एक सौ अस्सी का। एक सौ पाँच का हो जाएगा तीन गुणा पाँच गुणा सात, एक सौ पैंतीस का हो जाएगा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच, एक सौ अस्सी का हो जाएगा दो गुणा दो तीन गुणा तीन गुणा पाँच। तो अब इसका मैसा ज्ञात करेंगे तो इनमें समान अंक क्या है, तीन और पाँच है। देखो तीन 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 पाँच पाँच पाँच, तो तीन गुणा पाँच यानी पंद्रह। फिर है एक सौ पिचहत्तर और दो सौ, तो एक सौ पिचहत्तर का हो जाएगा पाँच गुणा पाँच गुणा सात, दो सौ का हो जाएगा दो गुणा दो गुणा दो पाँच गुणा पाँच। तो इनमें समान अंक क्या है, पाँच गुणा पाँच, देखो पाँच गुणा पाँच, तो हो जाएगा अपना मैस है पच्चीस। अगला है निम्नलिखित को हल कीजिए। जैसे सोलह बटे पाँच प्लस तेईस बटे छः, हर का लघुत्तम लेकर हर का भाग लघुत्तम में देकर भागफल को अंश से गुणा करते हैं। जैसे पाँच का छः से गुणा किया कितना आ गया तीस। अब तीस का यहाँ से गुणा करेंगे, पाँच का भाग देंगे कितना आ जाएगा छः, छः को सोलह से गुणा करेंगे प्लस छः आप तीस में भाग देंगे पाँच, पाँच को तेईस से गुणा करेंगे तो कितना आ गया, यानी छियानवे प्लस एक सौ पंद्रह यानी दो सौ ग्यारह बटे तीस। इस तरीके से इसको हल करेंगे, यानी एक बटे दो, एक बटे तीन, एक बटे छः, तो ए दो तीन छः का लघु लैसा कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। तो यहाँ पर लिखेंगे तीन दो एक और यहाँ छः। इसी तरीके से यहाँ पे तीन दो एक छः, तो यहाँ आ जाएगा छः बटे छः, तो बराबर आ जाएगा एक।
इसी तरीके से दो बट्टे तीन, तीन बट्टे चार और एक बट्टे दो को कैसे हल करेंगे, तो इसका लेसा लेंगे तीन चार दो का तो आ जाएगा बारह, चार गुणा दो, चार गुणा दो प्लस तीन गुणा तीन प्लस छः गुणा एक तो आ जाएगा आठ प्लस नौ प्लस छः यानी बारह बट्टे बारह तो आ जाएगा तेईस बट्टे बारह, तो ये अपना उत्तर हो जाएगा। फिर है पाँच बट्टे सात, एक बट्टे तीन प्लस एक बट्टे छः, तो इसका लघुत्तम आ जाएगा यानी बयालीस, तो पाँच गुणा छः यानी तीस, एक गुणा चौदह यानी चौदह और सात गुणा एक यानी सात, तो तीस प्लस चौदह प्लस सात यानी बयालीस, तो इक्यावन बटे बयालीस, इसको तीन से काट देंगे तो उत्तर आ जाएगा अपना सत्रह बटे चौदह। नेक्स्ट है चार बटे पाँच और पाँच बटे छः, दोनों भिन्नों की तुलना करते हैं कि कौन सी भिन्न बड़ी है। तो यह यहाँ हर असमान है, हर क्या है असमान है, पाँच व छः, तो लेसे लेते हैं तो पाँच व छः का लेसे तीस आता है, कितना आता है तीस। तो दोनों भिन्नों को हरों को समान करने पर, यानी जैसे चार बटे पाँच है तो चार गुणा चार बटे पाँच को किससे गुणा किया, छः बटे छः से, तो कितना आ गया चौबीस बटे तीस। और इधर पाँच बटे छः, पाँच बटे छः को यानी पाँच से गुणा किया तो कितना आ गया पच्चीस बटे तीस। अब इनमें बड़ी भिन्न कौन सी है, यानी पच्चीस बटे तीस क्या है, भिन्न बड़ी है। अब दी गई भिन्नों की तुलना कर बताइए कौन सी बड़ी भिन्न है, यानी पाँच बटे छः और तेरह बटे पंद्रह है। तो पाँच बटे छः और तेरह बटे यानी तेरह बटे पंद्रह क्या है, बड़ी है। तो कैसे ज्ञात करेंगे, जैसे पाँच बटे छः लिखा और तेरह बटे इधर पंद्रह लिखा, इनको वज्र गुणा करेंगे। जैसे वज्र गुणा करेंगे, पाँच का पंद्रह से गुणा किया कितना आ गया पिचहत्तर, छः को तेरह से गुणा किया कितने आ गई अठहत्तर, तो छः को तेरह से गुणा किया यानी ऊपर वाली संख्या से गुणा किया तो अठहत्तर है। तो बड़ी संख्या कौन सी है, अठहत्तर है, तो ये संख्या क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी, यानी तेरह बटे पंद्रह क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। इसी तरीके से चार बटे तीस और एक बटे पंद्रह में तो वज्र गुणा वज्र गुणा करना है इनका, यानी चार बटे तीस को क्या करना है, यानी इधर गुणा करेंगे तो कितने आगे तीस आगे, इस संख्या को इधर गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, सो इसको गुणा करेंगे साठ आ जाएगा, और इसको गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा तीस आ जाएगा। तो साठ क्या है, बड़ी है संख्या, तो चार बटे तीस वो संख्या क्या हो जाएगी, बड़ी, और एक बटे पंद्रह। फिर है आरोही क्रम में लिखी पाँच बटे सात, तीन बटे आठ, एक बटे छः को, यानी घटते से बढ़ते क्रम में लिखना है, तो एक बटे छः, तीन बटे आठ, पाँच बटे सात हो जाएगा। फिर इसका हो जाएगा पाँच बटे आठ, पाँच बटे सात, पाँच बटे छः। फिर ये लिखेंगे छः बटे सात, सात बटे सात, आठ बटे सात, नौ बटे सात।
अगला है अवरोही क्रम में लिखिए, तो एक बट्टे दो, एक बट्टे तीन, एक बट्टे चार, एक बट्टे पाँच को लिखेंगे अवरोही क्रम में, तो क्या हो जाएगा एक बट्टे दो, एक बट्टे तीन, एक बट्टे चार, एक बट्टे पाँच। ये अवरोही क्रम है, यानी घटता क्रम। सबसे पहले बड़ी संख्या, फिर छोटी, फिर छोटी, फिर छोटी। इसी तरीके से इसका लिखेंगे तो लिखेंगे चार बट्टे पाँच, तीन बट्टे पाँच, दो बट्टे पाँच, एक बट्टे पाँच। तो इस तरीके से इसको क्या करेंगे, हल करेंगे। आई होप कि आपको अच्छे से यह समझ में आ गया होगा। और आप, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.